अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगते हैं तुसे लाइक करें मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में लगए बैल एकिंग को प्रेस करना मत पूलेगा इससे मेरे आने वाले हर नहीं रहाज पर वीडियो सबसे पहले आप तक वहुंचेगी थेंक्स वॉचिंग मैं वीडियो मैं होई क्राफ देख रहे हैं टिप्स वीडियोटीब चैनल तो आज मैं अपने चैनल पे आपके लिए बहुत ही जबर्दस्त क्रिस्पी स्पाइसी पकोड़ा लेक्या हूं प्याजी पकोड़ा मैं आज आपको बनाना सिखाने जा रही हूं जो कर बहुत ही डिलिश्यस प मैंने युलमबाई में कट कर रहा है और इसके बाद मैंने उसको अच्छे से वाश कर दिया था और यहां पर है मेरे पास चाट मसाला वां टेबल स्पून में चाट मसाला इसके अंदर एड़ करूंगी और ग्रीन चिली से है मेरे पास 6-7 जिनको मैंने बारी बारी कट कर ल लिए था और बेसन हम इसके अंदर हस्बे जरूरत एड़ करेंगे और दो कप लगेगा बेसन इसके अंदर और छे साथ मैंने लैसन के खिलॉफ्स लिये थे जिनको मैंने बारी बारी चॉप करा है और यह है मेरे पास लैमन जूस वान टेबल स्पून वान टी स्पून लाल और नमक लेंगे हम हस्बे जाएका आप अपनी मर्ज के अकॉर्डिंग स्पाइचे इसके अंदर एड़ कर सकते हैं साबुज जीरा लिया है मैंने वान टेबल स्पून और वान टेबल स्पून मैं साब धनिया यूस करी हूं साब जीरा साब धनिया बहुत अच्छा रखता है अब कोड़ों के अदर तो मैं ऐसी एड़ करती हूँ तो सबसे पहले एक बाहुश के अंदर हम ने डाल दिया है प्यास इसके साथ मैं अड़ कर दूंगी घ्रीन चीलीस इसके साथ अब हम एड़ कर देंगे लेसन के गलॉस छे साथ लिये थे मैंने बारीक बारीक उनको जॉप कर लिया था इसके साथ मैं इसके अंदर एड़ कर दूंगी पालक पालक इसके अंदर बहुत अची रखती है और से ये क्रिस्पी स्पाइसी बनते है साथ मैंने एड़ कर दिया है फ्रेश कोरियंडर साबस जीरा एड़ कर देंगे कसूरी मिथी एड़ कर दिया है और अब इसके अंदर जाएगा चाट मसाला अपनी मर्जी के स्पाइसिस एड़ कर सकते हैं आप जो आपको पसंद लगी है जितनी कौंटिटी आप नरखना चाह जो वह वाला एड़ कर दिया है लाल मिर्च पाउडर एड़ कर देंगे नमक नमक अपने टेस्ट के अकोर्डिंग आप यूज कर सकते हैं और अब मैंने इसके अंदर डाल दी है हलती सिंपल से मसालें जो हमारे घर में अवेलिबल होते हैं उन्हीं से पकोड़ा बन जाता ह है अब मैं दो कप इसके अंदर बेसन एड़ कर रही हूं ठीक है दो कप आपने बेसन एड़ करना ज्यादा मत एड़ कर दीजेगा वह ना आपके लच्छे नहीं बनेंगे और अब इसके अंदर एड़ कर दूंगे मैं कुटी लाल मिर्च साबब धनिया सूखा धनिया जो था वो साबब बहुत अच्छा लगता है इसके अंदर अब एड़ कर देंगे थी टेबस पूर पानी और मैंने इसको अच्छे से मिला के तो इसका ये एक टेक्स्चर रेड़ी कर लिया है ज्यादा बेसन एड़ करने से क्या होगा कि हमारे अच्छे नहीं बनेंगे तो बेसन अपने हिसाब से इसमें एड़ करना है यहां पर मैंने घी लिया है घी हमारा फूल गरम है अब मैंने जो फ्लेम है वो मैंने मीटियम कर दी हुई है अब मैं हाथ की मदद से यानिक अपने हैंड की हैब से मैं चुटे-चुटे से पकोड कर लोंगी ब्राउन और दैनमिस की जो साइड है वो फ्लिप कर दोगी ओर दूसरी साइड से भी मैं इसको कर लोगी अच्छे से ब्राउन तो ब्राउन करियेगा डाक ब्राउन मत कर लिएगा और यह मैं कोड़ी है तो रैडी हैं हमारे बहुत ही मज़े के क्रिस्पी प्या चाल को सब्सक्राइब करें और बेला आइकन को प्रस करना मत भूलेगा इससे मिलने वाले हैं अब सबस्क्राइब कर देये और अगर और आप लाफीस